नमस्कार दोस्तों, तो आज बात करेंगे Brake Booster के बारे में। तो Brake Booster जैसे कि आप सभी जानते होंगे, ब्रेकिंग सिस्टम का बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पार्ट होता है। और जब आप ब्रेक पेडल प्रेस करते हैं तो Brake Booster उस फोर्स को मल्टीप्लाई कर देता है, यानी कि उस फोर्स को बढ़ा देता है, जिससे कि गाड़ी को रोकने या फिर स्पीड कम करने में एफर्ट हमको कम लगाने पड़े। और Brake Booster ये काम मास्टर सिलेंडर तक उस फोर्स को पहुंचा के करता है। तो आज के वीडियो में इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि Brake Booster आखिर होता क्या है, का, क्या काम करता है, और जो फॉल्टी Brake Booster होता है उसके क्या इंडिकेशंस होते हैं, या आपको कैसे पहचाने कि आपका जो Brake Booster है वो फॉल्टी है या उसको कब चेंज करना है। तो इसी के बारे में आज के बात करेंगे। तो बेसिकली तीन टाइप के Brake Booster होते हैं, वैक्यूम ऑपरेटेड, हाइड्रो बूस्ट और इलेक्ट्रॉनिक जो असेंबलीज वाला होता है। तो हमें बात करनी है अभी यहाँ पर जो वैक्यूम ऑपरेटेड है, सिंपल वाला जो नॉर्मली कारों में दिया होता है, तो इसके बारे में बात कर लेते हैं। तो इसके अंदर एक डायफ्राम होता है नॉर्मली, और जो बूस्टर की दो साइड को सेपरेट करता है, मतलब दो साइड सेपरेट करके बनाता है। इसके अंदर जो डायफ्राम होता है इसके बीच में होता है, मिडिल में, और इन दो साइडों को वैक्यूम चैम्बर, एक एक साइड को जो वैक्यूम चैम्बर कहते हैं और दूसरी वाली जो साइड होती है उसको वर्किंग चैम्बर कहा जाता है। तो जब ब्रेक पेडल रिलीज पोजीशन में होता है तो दोनों चैम्बर में बराबर अमाउंट में वैक्यूम होता है। तो और जब ब्रेक पेडल अप्लाई करते हैं हम, यानी कि जब हम ब्रेक दबाते हैं, तो जो प्रेशर वर्किंग चैम्बर में चला जाता है, जिसकी वजह से प्रेशर डिफरेंस क्रिएट होता है। और जब बूस्टर को पुश रॉड को के थ्रू ये फोर्स मास्टर सिलेंडर में जाता है तो जिससे कार को ब्रेक असिस्ट मिलता है, यानी कि कार के जो, जो ब्रेकिंग होती है वो इस वजह से होती है। तो ये तो हो गया कि जो Brake Booster होता है वो काम कैसे करता है। सिंपली इसका नॉर्मल सा होता है, इंटेक मैनीफोल्ड से आपका ये वैक्यूम के हेल्प से ये काम करता है। तो अब बात कर लेते हैं कि जो Brake Booster होता है अगर ख़राब हो जाए तो इसके क्या साइंस होते हैं और आपको कैसे इस चीज़ को पहचानना है। तो देखिए, पहली जो चीज़ होती है वो होती है हार्ड ब्रेक पेडल। अगर आपका ब्रेक पेडल हार्ड होने लग जाए, फिर Brake Booster आपका ख़राब हो जाता है, तो सबसे जो मोस्ट कॉमन जो साइन होता है वो इसका यही होता है। इसमें आपको क्या होता है, जो, जो Brake Booster से आपको जो बिल्कुल भी या फिर बहुत कम ब्रेक असिस्ट मिलेगी, नहीं के बराबर होती है, जिससे तो इससे क्या होगा, जो ब्रेकिंग में लगने वाला जो डिस्टेंस होता है वो इंक्रीज हो जाता है और आपको इसमें एफर्ट ज़्यादा लगाने पड़ते हैं। तो एक चीज़ तो ये हो गई। और जो दूसरी चीज़ होगी वो होगा जो आपका जो स्टॉपिंग डिस्टेंस होगा वो बढ़ जाएगा। जब Brake Booster ब्रेकिंग असिस्ट नहीं कर पाएगा, मतलब जो जब वो असिस्ट ही नहीं करेगा Brake Booster आगे, तो क्या होगा, तो जो आपको ब्रेक अप्लाई करने में और ज़्यादा और ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी। तो इस तरीके से आपकी कार को भी जो स्टॉपिंग डिस्टेंस होगा वो भी बढ़ जाएगा। ठीक है, एक चीज़ ये हो गई। अब इसके बाद आ जाती है हिसिंग नॉइस आती है। अब नॉर्मली इसको हिसिंग नॉइस ही कहा जा सकता है, मैं भी आपको आगे बताऊंगा कि ये कैसी साउंड होती है, या आप खुद भी चेक करेंगे। तो एक हिसिंग नॉइस, इसको सभी यही बोलते हैं तो मैं भी यही बोल रहा हूँ, तो आप अपने अकॉर्डिंग इस साउंड को कुछ भी नाम दे सकते हैं। तो जब वैक्यूम ऑपरेटेड बूस्टर में किसी तरीके का लीक होता है, चाहे वो हाउसिंग से हो या फिर डायफ्राम से हो, तो उस वजह से एक जब ब्रेक पेडल को दबाते हैं तो एक एयर लीक होने की एक नॉइस आती है, तो उसी को यहाँ पर हिसिंग नॉइस कहा जा रहा है। तो वो आवाज़ ब्रेक लगाते समय आप सुन भी सकते हैं, जो आप जैसे आप ब्रेक पेडल को प्रेस करेंगे तो आवाज़ को वहाँ पर आप सुन सकते हैं। तो ये एक साइन होता है कि आपका जो Brake Booster है उसके अंदर का डायफ्राम ख़राब हो गया, उसमें क्रैक्स आ चुके हैं, तो उसको आपको चेंज करना है या फिर रिपेयर करना है, वो आपके ऊपर है। चलिए अब इस चीज़ के बारे में बात कर लेते हैं कि इसको आपको चेक कैसे करना है। तो क्या करना है, सबसे पहले कार का इंजन ऑफ पोजीशन में, यानी कि आपको कार स्टार्ट नहीं करनी है, और इंजन ऑफ पोजीशन में ही जो ब्रेक पेडल होता है उसको कई बार उसमें आपको ब्रेक जो पेडल होता है उसको अप्लाई करना है, या ध्यान रखिए कार बंद पोजीशन में। इससे क्या होगा, जो उसका वैक्यूम रिजर्व जो भी होगा वो सारा का सारा बूस्टर के अंदर वो खाली हो जाएगा। और उसके बाद क्या करना है, ब्रेक पेडल को आपको दबे ही रहने देना है, ब्रेक पेडल नहीं छोड़ना है, उसको दबे रहने देना है। मैंने यहाँ पर एक हाथ से कैमरा पकड़ा हुआ है तो इस वजह से मैं इंजन स्टार्ट कर रहा हूँ, वो चीज़ मैं इसमें यहाँ पे इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ। तो आपको क्या करना है, पैडल को दबे रहते ही इंजन स्टार्ट कर देना है। इंजन स्टार्ट हो गया तो एक बार इंजन स्टार्ट हो जाए तो ब्रेक पेडल को उसके बाद और नीचे को दबना चाहिए, यानी कि नीचे की ओर जाना चाहिए। अगर आपका Brake Booster सही से काम कर रहा होगा तो वो जो आपका जो ब्रेक पेडल होगा कार स्टार्ट होने के बाद वो नीचे की तरफ जाएगा। और अगर आपका पेडल नीचे की तरफ नहीं जाता है तो Brake Booster में जो एक जो एडिक्वेट अमाउंट में, यानी कि जो पर्याप्त मात्रा में जिसे कह सकते हैं वैक्यूम सप्लाई है या नहीं, अगर वैक्यूम सप्लाई अच्छे से आ रही है, ये आपको चेक कर लेना है कि प्रॉपर उसमें वैक्यूम सप्लाई आ रही है या नहीं आ रही। अगर नहीं, अगर आ रही है और आपका जो ब्रेक का जो पैडल है वो नीचे नहीं जा रहा, तो इसका मतलब कि आपके Brake Booster में फॉल्ट है। तो अब Brake Booster का वैक्यूम रिजर्व चेक कर लेते हैं। उसके लिए आपको क्या करना है, इंजन को स्टार्ट करना है और उसको थोड़ी देर एक्सेलरेट करना है, थोड़ा बहुत एक्सेलरेटर दे दीजिएगा। तो उसके बाद क्या करना है, कुछ देर के लिए गाड़ी स्टार्ट छोड़ दें, ज़्यादा से ज़्यादा एक मिनट, आधा मिनट, एक मिनट से थोड़ा ज़्यादा, और फिर उसके थोड़ी देर के लिए बाद गाड़ी को बंद कर देना है। जब गाड़ी बंद हो जाए तो उसके बाद आपको क्या करना है, ब्रेक पेडल को, जब गाड़ी बंद हो आपके यहाँ, ध्यान रखना इंजन ऑफ करने के बाद, तो ब्रेक पेडल को कई बार दबाना है। अगर बूस्टर वैक्यूम होल्ड कर रहा है तो पहले दो तीन बार जब आप पैडल को प्रेस करेंगे तो ब्रेक पेडल का जो ब्रेक होगा आपका काम करेगा और उसके बाद वो टाइट होने लग जाएगा। तो एक चीज़ ये हो गई, अगर ऐसा हो रहा है तो जो Brake Booster होगा आपका वो वैक्यूम जो होगा वो रिज़र्व उसका सही से काम कर रहा है। तो क्या होता है कभी-कभी जब गाड़ी अचानक से बंद हो जाए तो वहाँ पर ये चीज़ काम आती है कि आपके मतलब एकदम से ब्रेक पेडल जाम ना हो जाए, तो वो चीज़ के लिए ये चीज़ काम में आती है। अब आ जाती है जो टिपिकली इसके लिए बोला जाता है, एक हिसिंग की नॉइस आ जाती है, जो मैंने आपको बोला पहले भी बोला था। तो वो कैसे चेक करना है, आपको गाड़ी स्टार्ट कर लेनी है। स्टार्ट करने के बाद आपको ब्रेक पैडल को प्रेस करना है, यानी कि ब्रेक अप्लाई करना है। तो आप देखेंगे जहाँ पर जो जो ब्रेक का पैडल होता है और जहाँ पर से वो बूस्टर के पास से कनेक्टेड होता है, वहाँ पर जो रबर का ये तो वहाँ पर जो रबर का बूट लगा होता है वहाँ पर से आप एक एयर लीक होने की नॉइज़ सुनेंगे। तो वो जो एयर लीक होने की नॉइज़ है उसी को यहाँ पर हिसिंग साउंड कहा जा रहा है। तो अगर ऐसी साउंड आपके में आ रही है तो इसका मतलब उसके जो बूस्टर हो, जो बूस्टर होगा उसमें कहीं से डायफ्राम फॉल्टी है, डायफ्राम में लीक है या फिर वैक्यूम लाइन में कोई लीक है, तो इस वजह से वो आवाज़ आती है। तो यहाँ पर आपको जो बूस्टर होता है उसको रिप्लेस या फिर रिपेयर जो आप कराना चाहें वो आप करा सकते हैं। ये एक इंडिकेशन या साइन है आपका जो बूस्टर है उसमें फॉल्ट है। इसके अलावा अगर आपकी गाड़ी स्टार्ट है, आइडल स्पीड में आरपीएम इंक्रीज़ होता है जब आप ब्रेक पैडल को प्रेस करते हैं, तो ये चीज़ आप कैसे चेक करेंगे, गाड़ी स्टार्ट कीजिए। गाड़ी स्टार्ट करने के बाद आपको क्या करना है, अगर ब्रेक पैडल को प्रेस करना है, ब्रेक पैडल अगर प्रेस करने पर आपकी गाड़ी का जो आरपीएम है वो बढ़ रहा है, यानी कि गाड़ी का जो आइडलिंग है वो स्पीड बढ़ रही है, तो इसका मतलब है कि जो बूस्टर है आपका, जो Brake Booster है, उससे कुछ अमाउंट में मैनिफोल्ड प्रेशर या फिर वैक्यूम जो होगा वो बाहर निकल रहा होगा। तो जब एक्स्ट्रा हवा मैनिफोल्ड में जाएगी तो इंजन का जो आरपीएम होगा वो इंक्रीज हो सकता है। तो एक चीज़ जो फॉल्टी आपका जो Brake Booster होगा तो ये भी उसका एक इंडिकेशन है, जो आरपीएम का इंक्रीज़ होना आइडलिंग पे, तो ये चीज़ भी आपको चेक कर लेनी है। तो I hope ये सब आपको अच्छा लगा होगा। तो अच्छा लगा तो लाइक शेयर और subscribe ज़रूर कीजिएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में ऐसे किसी टॉपिक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार।